है वेल्कम टो रोएध एजोकेशन अब तो यह आंग गोंगों लूट पाइज नॉट दॉट्टिक नॉट्ट नॉट्री अब क्या विए बिद्धेश्टिक नॉट्ट थीचेंगे तो अभी मोड केसा फाइंड करते हैं थेंगे अभी मोड के लिए एक formula है मैंने आपको median के लिए भी बता राता है मोड के लिए एक formula है मोड के लिए क्या formula है mode equals to L plus bracket F1 minus F0 F0 बोल सकते हैं आप इसको 2 F1 minus F0 minus F2 into H अभी यह मैंने जैसे पहले वीडियो में बताओ अभी इसमें F1 क्या है L क्या है F0 क्या F2 क्या है बतलब सब आपको मैं बढ़ा दूँगा यह पूरे terms क्या है F0 ठीक है formula एक लिए और notebook और pen इसको साथ में रखी आपके चलो अभी start करेंगे सबसे पहले step क्या है इसको लिख के लो column बना के लिए 2 column है और mode में एकदम easy way कि mode में कोई तिसरा column नहीं होता है mode में यही दो column है यही दो column के उपर तुमें solve करना है दो column कौन से है first column तो as it is है content of fat और second column है milk collected content of fat क्या क्या है 2 to 3 3 to 4 4 to 5 5 to 6 6 to 7 ठीक है and milk collected कितना है अभी आपे 30 70 80 60 and 20 बस यही दो column है दो column से पूरा solve करना है अभी देखो formula क्या बोला था मैंने चलो यह साइड solve भी करेंगे अभी solving कैसे करेंगे परे mode का formula क्या है mode equals to L bracket F1 minus F0 upon 2 F1 minus F0 minus F2 F0 बोल सकते है not नहीं तो into H अभी सबसे पहले find करो देखो यहाँ पर N नहीं है मतलब इसकी total करने की जरूर नहीं पढ़ेंगी median अलग है mode अलग है तो mode में directly आपको पहले अभी देखो पहले F था अभी यहाँ पर F1 F0 F2 है क्या होता यह सबसे पहले second column में से हाइस नंबर कौन सा है में को यह बता ही है 30 है 70 है 80 है 60 है 20 80 है ठीक है तो यह कभी भी क्या होगा F1 जो सबसे बड़ा नंबर है जो सबसे हाइस नंबर है second column में से उसको आप दोगे F1 और F1 के देखो में को बोलो 1 के पहले क्या आता है जीरो आता है तो क्या होगा F0 उपर होगा 1 के बाद क्या आता है F2 आता है इदी है ना ठीक है अभी F1 क्या है सबसे बड़ा 80 है तो उसके एकदम यह साइड में यह कहा रहेगा सबसे है नंबर L lower class कहा रहेगा L रहेगा ठीक है 1 का है ना 2 3 कितने कितने से बढ़ रहे 1 1 से बढ़ रहे तो difference क्या रहेगा 1 रहेगा तो H क्या है 1 है चोला अभी solve करेंगे directly mode equals to L क्या है अभी तुमारे पास 4 है plus बड़ा काई रहे लिए करेंगे F1 क्या है F1 क्या है 80 है minus F0 क्या है उपर वाला 70 upon 2 देखो यहापे 2 दिख रहा है आपको 2 as it is अभी F1 क्या है यहापे 80 80 minus F0 क्या है 70 minus F0 क्या है 60 bracket close into H क्या है 1 पहले सबसे पहले क्या solve करते है bracket Q क्योंकि लिए board बास ने बता है ठीक है 80 minus 70 10 2 into 80 160 होगा minus देखो minus आ गया मैं को यहाँ minus 70 as it is minus 60 as it is into 1 और into 1 किसे भी देखा अगर 1 यहाँ पर नहीं लिखा तो चलता है into 1 अगर 1 से कोई भी मिल्ली बला करो answer वही आएगा ठीक है तो यहाँ पर 4 plus 10 as it is 160 minus 70 कितना होगा कितना होगा 90 minus 60 into 1 1 ने लिखा तो मैंने वह अचल जाएगा into 1 कुछ वही answer आएगा ठीक है तो 4 plus 10 upon 90 minus 60 क्या होता है क्या होता है 90 minus 60 30 ठीक है तो अभी यहापे पस लास्ट टेप में अभी हम लो करना क्या है यहापे पहले तो 00 cancel मैंने बोला simplify करके लोगे आप जितना होगा उतना तो बचा क्या है यहापे 4 plus 1 upon 3 ठीक है तो आप इसको कैसा भी solve कर सकते हो मैंने बोला आपको पहले अगर denominator आपको same करना है push ने नीचे 1 है आप वो कर सकते हो ठीक है कैसे करोगे आप अगर आप इसको भी divide कर सकते हो 3 को 1 से लेकिन वो point में आएगा division जिसको नहीं आ रहा है इसको problem होता है आपको division आता रहेगा आप इसको divide कर लो answer same ही आएगा answer को अलग नहीं आता है ठीक है अगर आप LCM denominator cross multiplication करोगे 4 into 3 12 plus 1 into 1 1 3 1 जा 3 क्या होगा यापे 12 plus 1 13 upon 3 last में जाके divide करो तभी भी हो जाएगा 3 से 13 को divide कितना होगा 3 4 जा 12 3 minus 2 0 3 minus 2 sorry 1 1 minus 1 0 अभी नीचे 1 आता है 3 के डेवले में नहीं point 0 3 कितने जा 3 3 9 फिर से 1 फिर से point ले उपर है एक बार दिया है 0 point का कैसे होता है एक बार bank में भी document दिये loan ले ले लिया ठीक है तो अभी 0 टेको 10 टेर रिपीट हो रहा है तो answer आपने अगर यापर फिर छोड़ दिया तो चलेगा आपका answer क्या आएगा 4.3 अगर और एक सिंपल वे से बोल रहा हूँ है अगर आपको जिसको ये cross multiplication tough लग रहा है वो क्या कर सकते है यहाँ पर ही 3 को 1 से multiply करो कैसे यह समझ मैं आपको जिसको यह यह लिखना है यह लिखो मैं यह रफ करता हूँ अभी इदर से और एक स्टेप बता रहा हमको सिंपल वे यहाँ पर क्या है 4 प्लस 1 अपन 3 3 से हम अभी 1 को 3 से डिवाइड करो 3 3 के टेवल में 0 आता है क्या नहीं आता है 1 आता है 3 0 जा 0 1 माइनस 0 देखो पॉइंट देखे 0 ले लिया 3 3 सा 9 फिर से क्या है अगा निचे अंसर 10 माइनस 9 1 फिर से 0 फिर से 3 3 सा 9 फिर से अंसर 1 मतलब रिपीट हो रहा है तो आप पॉइंट के बाद 2 नमबर ले लो ठीक है अंसर क्या मिला तुमको 0.33 तो 4 प्लस 0.33 तो करो addition अभी 4 प्लस 0.33 पॉइंट यह तो आगी 0 0 0 प्लस 3 3 0 प्लस 3 3 0.4 अंसर क्या आया 4.33 मीस 4.3 भी चल जाता है ठीक है यह आपका mode